आज हम बनाएँगे हिमाचली रेडू, जिसे बनाना बहुत आसान है, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, झटपट से बन करके तैयार हो जाता है। आप इसे राइस के साथ खाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है। इस हमारे यहाँ पे इसे दही तड़का बोला जाता है। तो आप भी एक बारी रेसिपी ट्राई करके देखिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगी। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रियंका डल। मेरे चैनल Veg Food Lover में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए तो आज की डिश बनाना शुरू करते हैं।
हिमाचली रेडू बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ले लिया है दही, आधा किलो दिए दही ली है, फ्रेश दही। आप चाहे तो घर पे जमाई हुई भी ले सकते हैं। अब इसे हम क्या करेंगे, दही को अच्छे से विस्कर से फेंट लेंगे ताकि ये अच्छे से स्मूथ हो जाए। दही में कोई भी लम्स नहीं रहने चाहिए, एकदम से स्मूथ हो जानी चाहिए। आप देख सकते हैं कि धीरे धीरे ये स्मूथ होने लगी है। अच्छे से स्मूथ करना है हमें इसे। जब हम हिमाचली रेडू बनाएंगे तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। ये देखेंगे अच्छे से ये होगी है स्मूथ। अब इसे हम रख देंगे साइड पे। अब ले लेंगे हम एक पैन। आज मैं हिमाचली रेडू घी में बना रही हूँ। यहाँ पे मैंने ले लिया दो चम्मच घी। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अगर कम ज़्यादा डालना चाहें तो घी को अच्छे से गर्म कर लेंगे। आप इसकी जगह ऑयल भी डालना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं। फिर डालेंगे इसमें घी गर्म होने के बाद आधा चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरा को हल्का ब्राउन होने के बाद इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच हींग डाल देंगे और दो सूखी लाल मिर्च डाल देंगे। फिर लेंगे हम कटा हुआ लहसुन एक चम्मच, ये डाल देंगे। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। थोड़ी देर के लिए इसे हल्का सा भून लेंगे, हल्का सा ब्राउन कर लेंगे लहसुन को, ताकि लहसुन जब अच्छे से पक जाएगा तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है सब्जी में। अब इसमें मैं डालूंगी हरी मिर्च। यहाँ पे मैंने ले ली तीन हरी मिर्च। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। इसे भी थोड़ी देर के लिए भून लेंगे साथ में हरी मिर्च को भी लहसुन के साथ। फिर मैं इसमें डालूंगी कड़ी पत्ते। एक डाली मैंने ली है कड़ी पत्ते की, इसमें पाँच से छः पत्ते हैं, वो डाल देंगे इसमें कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ते को अच्छे से पहले मैंने धोकर सुखा लिया था और इसमें भी डाल देंगे। अगर गीला कड़ी पत्ता हो तो अगर इसमें डाल दें तो वो उड़ते हैं, यानी तेल उड़ता है। अब मैंने ले लिया है प्याज। मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे, वो काट लिए हैं। इसे भी डाल देंगे। इसे भी अच्छे से हमें भून लेना है, हल्का हल्का ब्राउन होने तक। ये देखेंगे थोड़ी देर ऐसे ही पकने के लिए छोड़ देंगे प्याज को और बीच बीच में थोड़ा थोड़ा चलाते रहेंगे। आप देख सकते हैं प्याज का हल्का सा रंग चेंज हो गया है। थोड़ी देर के लिए हमें प्याज को और पका लेना है, सिर्फ हल्का सा, ज़्यादा नहीं पकाना है, हल्का हल्का पकाना है प्याज को। ये देखेंगे अच्छे से मिक्स करते हुए मैं पका रही हूँ इसे और थोड़ी देर के लिए इसे और छोड़ देंगे एक मिनट के लिए। फिर इसमें मैं डालूँगी टमाटर। दो कटे हुए टमाटर लिए जिसकी मैंने बीज निकाल दिए हैं।
अब इसे भी डाल के साथ में भून लेंगे। बीज निकालना ऑप्शनल है, आप चाहे तो ऐसे भी डाल सकते हैं। थोड़ी देर टमाटर के साथ भी अच्छे से भून लेना है हमें। थोड़ी देर के लिए हम ऐसे ही छोड़ देंगे, इसे सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। फिर ले डालेंगे इसमें नमक। डेढ़ छोटे चम्मच मैंने नमक डाला है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी डाल सकते हैं। फिर डालेंगे आधे छोटे चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर और आधे छोटे चम्मच डालेंगे भुना जीरा पाउडर और फिर डालेंगे एक चौथाई चम्मच आमचूर पाउडर। अच्छे से मिक्स कर देंगे। आमचूर पाउडर डालना भी ऑप्शनल ही है, आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़ी देर के लिए इसे पका लेंगे ताकि जो मसाले हमने डाले हैं वो अच्छे से पक जाए। फिर मैं इसमें डालूंगी कश्मीरी लाल मिर्च आधे छोटे चम्मच। इससे क्या होगा, कलर बहुत अच्छा आएगा और ये तीखी बिल्कुल नहीं होती है। अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़ी देर के लिए इसे पकने के लिए छोड़ देंगे और बीच बीच में चलाते रहना है हमें ताकि ये जले ना। ये देखेंगे हल्का हल्का सॉफ्ट हो गया है टमाटर। थोड़ी देर के लिए हमें और इसे पका लेना है मिक्स करते हुए। ये देखेंगे ये अच्छे से पक गया है। अब हम क्या करेंगे, हम गैस को बंद कर देंगे। थोड़ा सा इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे, बिल्कुल हल्का सा ठंडा होने के लिए। अब थोड़ी देर के बाद देखेंगे तो ये अच्छे से ठंडा हो गया है। ठंडे में ही इसमें डालनी है दही। गैस बंद करके दही डालनी है इसमें। अगर आप गैस चला करके दही डालेंगे तो दही फट जाएगी। ये देखेंगे इसमें दही डाल दी है मैंने और अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। ये देखेंगे अच्छे से मिक्स हो गया है। ये हमारा हिमाचली रेडू बन करके तैयार है। अब इसमें हम डालेंगे हरा धनिया। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी डाल सकते हैं, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। ये हमारा हिमाचली रेडू बन करके तैयार है गाइस। आप भी रेसिपी ट्राई कीजिए। आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। ये देखेंगे आप इसे परांठे के साथ सर्व कर सकते हैं, राइस के साथ सर्व कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप ये रेसिपी ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, आपको ये बेहद पसंद आएगी। तो मिलते हैं ऐसी एक नई वीडियो के साथ। Thanks for watching. राधे राधे जी।